अब हमें करना है लास्ट पार्ट, और लास्ट पार्ट सबसे इंटरेस्टिंग है। एक सिंपल Economy के अंदर उसने हमसे बोला है कि हमें दोनों फ्लो दिखाओ, Circular फ्लो दिखाओ, दोनों, रियल फ्लो भी मनी फ्लो भी, दोनों तरह के Circular फ्लो दिखाओ। कहां पर? सिंपल Economy में। अब इस चीज के लिए पहले आपको यह अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि सिंपल Economy क्या होती है। Simple economy is an economy in which only two sectors are there. Simple economy is an economy in which only two sectors are there. कौन कौन से सेक्टर? हाउस होल्ड और प्रोड्यूसर। वेरी गुड। तो यहां देखो हाउस होल्ड, ये बन गया प्रोड्यूसर। ये डायग्राम भी बनाने की जरूरत नहीं है, नोट्स में मिल जाएगा आपको। यहां देखो ऐसे ही बनेगा गंदा सा बोर्ड पे तो, ठीक है। अरे नहीं भाई, क्या बना रहे हो? चलो ठीक है, कोई बात नहीं। देखो मैंने दो सर्कल बनाए हैं क्योंकि मेरे को दोनों फ्लो दिखाने हैं, ठीक है ना। सिंपल Economy मेरे को कैसे दिखाना है? दोनों फ्लो, रियल फ्लो का भी सर्कल दिखाना है, मनी फ्लो का भी सर्कल दिखाना है। तो एक्चुअली में इस टॉपिक में नया कुछ नहीं है, जो दो चीजें हमने अभी तक अलग अलग पढ़ी थी अब हम उसको क्या कर रहे हैं, कंबाइन कर रहे हैं। चलिए जी, जो अंदर वाला सर्कल है उसको मैं मनी फ्लो लेकर चलूंगा और जो बाहर वाला सर्कल है उसको हम रियल फ्लो। तो रियल फ्लो में बेटा स्टार्ट कहां से होता है? हाउस होल्ड सेक्टर से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जाते हैं कहां पर? प्रोड्यूसर सेक्टर में। तो एफओपीज, ठीक है ना, एफओपीज जा रहे हैं यहां से यहां, तो रियल फ्लो की स्टार्टिंग हो गई। Is that clear? यहां पर जाने के बाद क्या होगा? प्रोडक्शन होगा कलेक्टिव एफर्ट से। कलेक्टिव एफर्ट्स ऑफ एफओपीज जो है वो result in production, production of goods and services. Clear है? गुड्स एंड सर्विसेज बन जाएंगे, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, जब ये काम करेंगे तो ये फ्री फंड में काम करेंगे कि इसको इनको पैसा देना पड़ेगा? पैसा देना पड़ेगा। इसलिए स्टेज को बोलते हैं जनरेशन स्टेज। कौन सी स्टेज? जनरेशन स्टेज। यहां इनकम जनरेट होती है बेटा, जनरेशन फेज है ये। यहां क्या होगी? इनकम जनरेट होगी। क्लियर? अब ये इनको बदले में क्या देगा? पैसे, फैक्टर पेमेंट्स। क्या करेगा? फैक्टर पेमेंट्स। तो इसको हम इस तरफ ले लेते हैं, चलो ऐसे ले लेते हैं, यहां ले लेते हैं फैक्टर पेमेंट्स। क्लियर? ठीक है, ये रियल फ्लो था, ये मनी फ्लो है, कोई दिक्कत नहीं है, एक बार पूरा बना लेते हैं फिर मैं आपको दोनों फ्लो आइडेंटिफाई करके बता दूंगा, ठीक है ना। चलिए, इसके बाद क्या होगा कि ये जो प्रोडक्शन हुआ है गुड्स एंड सर्विसेज का, ये प्रोड्यूसर अपने पास थोड़ी रखेगा, ये प्रोड्यूसर मार्केट में जाएगा, बेचने की कोशिश करेगा। और इन लोगों के पास भी ये जो पैसा आया है ये हाथ में टिकेगा थोड़ी। जो पैसा आया है ये अपनी नीड्स, अपने, अपने, अ, क्या नाम है, साइकोलॉजिकल, सॉरी, अपनी, अ, क्या नाम है, भूख को शांत करने के लिए, कपड़ों की नीड्स के लिए, जितनी भी डिफरेंट नीड्स हैं उनको सेटिस्फाई करने के लिए क्या करेंगे? कंजम्पशन करेंगे, खर्चा करेंगे। तो इसको बोलते हैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। तो यहां से गुड्स एंड सर्विसेज इधर आएंगे बेटा, ये देखो मैं बना रहा हूं गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है। और गुड्स एंड सर्विसेज खरीदने के लिए ये लोग इनको क्या देंगे? पैसा।
हाँ, यहां पर जाएगा पैसा, यहां पर हो जाएगा, हम लिख लेते हैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। नोट्स में सुंदर सा बना हुआ है ये, क्या हो गया ये? कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। क्लियर? मेरे को तो पूरी कहानी समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, पहला स्टेप क्या है? एफओपीज यहां से यहां जाते हैं और यहां पर जाके गुड्स प्रोड्यूस करते हैं। क्लियर? और फ्री में तो प्रोड्यूस करेंगे नहीं, ये बदले में इनको क्या देगा? फैक्टर पेमेंट। तो पहली स्टेज जो है उसको हम बोलते हैं जनरेशन फेज। जनरेशन फेज जहां पर इनकम जनरेट होती है। क्लियर? इसके बाद यही इनकम प्रोड्यूसर क्या करेगा, इन सब में बांट देगा, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर। उसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज। कौन सा फेज बेटा? डिस्ट्रीब्यूशन फेज। वो डिस्ट्रीब्यूशन फेज हो गया कि प्रोड्यूसर ने लैंड को दे दिया रेंट, वेजेस को, लेबर को दे दिया वेजेस, कैपिटल को दे दिया इंटरेस्ट, प्रॉफिट को दे दिया एंटरप्रेन्योर। तो जो इनकम यहां जनरेट हुई थी वो उसने क्या कर दी? डिस्ट्रीब्यूट कर दी। तो डिस्ट्रीब्यूशन फेज हो गया। और तीसरा और आखिरी है एक्सपेंडिचर फेज या एक्सपेंडिचर फेज या डिस्पोजिशन फेज। डिस्पोजिशन फेज, यहां पर क्या होता है कि ये गुड्स एंड सर्विसेज इनको देते हैं और ये बदले में क्या कर देते हैं, वही पैसा जो यहां से मिला था फैक्टर पेमेंट्स के तौर पे वो खर्च कर देते हैं, एक्सपेंडिचर, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। क्लियर? तो ये तो पूरा प्रोसेस है, लेकिन अब इसमें हमें सर्कुलर फ्लो ऑफ मनी भी ढूंढना है और सर्कुलर रियल फ्लो भी ढूंढना है। ठीक है ना? तो वो दोनों आपने, आपको ऑलरेडी दिख गए होंगे। ये देखो यहां से एनर्जी गई इधर, एनर्जी कन्वर्ट हुई गुड्स एंड सर्विसेज में, गुड्स एंड सर्विसेज आ गए वहां पर, तो ये रियल फ्लो का सर्कुलर फ्लो बन गया। ठीक है ना, रियल फ्लो का सर्कल बन गया। क्लियर? अब आते हैं मनी की बात करते हैं। यहां से पैसा जनरेट होकर इधर आया, ठीक है ना, in the form of factor payments, land, rent, wages, interest और प्रॉफिट। और यहां से वही पैसा इन लोगों ने वापस खर्च करा और किसको दे दिया? प्रोड्यूसर सेक्टर को। तो अंदर वाला जो सर्कल है वो क्या है? मनी फ्लो। ठीक है ना, तो मैं यहां मार्क करके बता भी देता हूं, ये सर्कुलर मनी फ्लो है और इसी का दूसरा नाम है बेटा क्या? सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, जो चैप्टर का नाम है। इनकम का सर्कुलर फ्लो हो रहा है कि नहीं हो रहा? और जो ये बाहर वाला सर्कल है बेटा, ये क्या है? Circular real flow. I hope I am clear. समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक था, ठीक है ना। Now all we are left with is reading, कि जो पार्ट हमें रीड करना है वो बचा है, बाकी चैप्टर में अब कोई कॉन्सेप्ट बचा नहीं है, चैप्टर हमारा खत्म है। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि मैंने क्यों, जैसे बुक में जिस सीरीज में दे रखा है उस सीरीज में हमने क्यों नहीं पढ़ा है, उस सीरीज में पढ़ाना ना इलॉजिकल है। आप खुद देखो, इन्होंने सबसे पहले सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम बताया, बाद में इन्होंने स्टॉक एंड फ्लो बताया है, और सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम बताने के बाद, अच्छा सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम बताएंगे तो बताना पड़ेगा ना हाउस होल्ड, प्रोड्यूसर, ये सब पढ़ाने के बाद इन्होंने क्या बताया है?
फोर सेक्टर्स ऑफ Economy, तो पहले फोर सेक्टर्स ऑफ Economy पढ़े जाते हैं, ठीक है, फिर फ्लो समझा जाता है, फिर स्टॉक एंड फ्लो समझा जाता है, फिर फ्लो समझा जाता है, फिर Circular फ्लो समझा जाता है, फिर उसके दो टाइप है, रियल फ्लो और मनी फ्लो। कायदे से सीरीज ये होनी चाहिए ना, इस ये रीजन था कि मैंने वैसे नहीं पढ़ाया, ठीक है ना, ऐसा कुछ नहीं है। अरे ठीक है, वो पता नहीं कैसे कंटेंट इकट्ठा करते हैं लोग, बट ठीक है, दैट्स फाइन। हम्म, बुक गलत नहीं है, मतलब टॉपिक्स तो सारे हमारे सिलेबस में ही है, लेकिन ठीक है वो उनका ऑर्डर जो है वो मेरे को ऐसा लगता है कि जैसे हमने पढ़ा है उस तरीके से समझना आसान हो जाता है, क्योंकि एक टॉपिक से दूसरा टॉपिक कनेक्टेड है ना, ऐसी थोड़ी पता नहीं। अब स्टार्टिंग में मैं आपको सर्कुलर, पहला पहला topic circular flow of income दे रखा है, तो उसके लिए आपको हाउस होल्ड सेक्टर, प्रोड्यूसर सेक्टर समझ में आना चाहिए। अच्छा ठीक है, एक काम करते हैं, अ, ध्यान से सुनना, जो मेजर मेजर चार पांच चीजें हैं वो मेरे को पढ़नी है क्लास के अंदर, ठीक है, we have time, enough time हो जाएगा हमारा। चलिए जी, अपन सबसे पहले पढ़ेंगे। अब देखो इस बुक में ना आपके कहीं पे भी Circular फ्लो क्या होता है वो नहीं बता रखा, सीधा Circular फ्लो ऑफ इनकम ही डिस-, डिस्कस किया हुआ है, Circular फ्लो नहीं बता रखा। मेरे नोट्स में आपको मिल जाएगा Circular फ्लो। फिर से बता रहा हूं Circular फ्लो क्या होता है। When a particular thing generates in a particular sector, flows from there to another sector and flows back to the sector where it was originally generated, वापस उसी सेक्टर में आ जाती है। ये सर्कल कंप्लीट होगा, then it is called circular flow. Clear? When a particular thing, uh, generates in a sector and flows back to the another sector, that's it, और वापस नहीं आई, then it is flow. ये सिर्फ फ्लो है, फिर ये Circular फ्लो नहीं है। कोई चीज एक सेक्टर में जनरेट हुई, दूसरे सेक्टर में चलेगी, फ्लो है। अब ये फ्लो मनी फ्लो भी हो सकता है, ये फ्लो रियल फ्लो भी हो सकता है। टेबल एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में गया, रियल फ्लो। पैसा एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में गया, मनी फ्लो। समझ में आया? आया कि नहीं आया? तो ये सिर्फ फ्लो है, लेकिन अगर जो चीज यहां से दूसरे सेक्टर में गई वो वापस घूम के उसी सेक्टर में आ जाए, then it become circular flow. Clear? तो फ्लो, Circular फ्लो होता क्या है उसका मीनिंग बुक में कहीं नहीं दे रखा, मेरे नोट्स में अगर आप पढ़ोगे तो आपको मिल जाएगा। क्लियर? तो वो मैंने आपको क्लियर कर ही दिया है। अब सीधा हम जो बुक में टॉपिक दे रखा है उस पे आ जाते हैं, टाइप्स ऑफ Circular फ्लो पे आ जाते हैं। पहला टॉपिक जो मुझे आपको करवाना है आज, ठीक है, मतलब रीड करना है, करवा मैंने सब दिया। दो टाइप के Circular फ्लो है बेटा, दो टाइप के Circular फ्लो कौन कौन से? मनी फ्लो और रियल फ्लो। मनी फ्लो और रियल फ्लो, ठीक है ना। पहले मैं पढ़ रहा हूं रियल फ्लो, पढ़ दूं फटाफट, सुनना क्या पढ़ रहा हूं। देखिए, रियल फ्लो फ्लोज फ्रॉम, किस किस के पास बुक नहीं है? नहीं है बुक? अरेंज कर लो यार जल्दी जल्दी, ठीक है, कोई नहीं, कोई बात नहीं, मैं आराम आराम से पढ़ रहा हूं, अच्छे से सुन लो, ठीक है। सुनिए, real flow refers to the flow of factor services from household to firm. Household से फर्म्स में जा रही हैं क्या चीजें?
Factor services. ध्यान से सुनो मैं क्या पढ़ रहा हूं, ठीक है ना, दोबारा बोल देता हूं, दोबारा सुन लो। Real flow refers to the flow of factor services from household to producer sector, ठीक है ना। फैक्टर सर्विसेज जा रही हैं, यानी कि किसकी बात करें, एफओपीज की, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर सब जा रहा है। तो मुझे बताओ रियल फ्लो हो रहा है कि मनी फ्लो हो रहा है? Real flow. Real flow initiate हो गया है, हाउस होल्ड सेक्टर से कहां गया है? प्रोड्यूसर सेक्टर में। And the corresponding flow of goods and services from producer sector to household sector. अब वो बोल रहा है कि जब ये वहां पर गए, वहां पर जाकर इन्होंने अपनी एनर्जी ट्रांसमिट करी, गुड्स एंड सर्विसेज बनाए, और वही गुड्स एंड सर्विसेज वापस फ्लो होकर कहां गए? सेक्टर में आ गए। तो मुझे बताइए ये Circular फ्लो बना कि नहीं बना? लेकिन किसका, मनी का कि रियल? रियल फिजिकल आइटम्स का Circular फ्लो है ये। I hope I am clear. This is called real flow. Done, पक्का जी? ओके। नीचे एक डायग्राम दे रखा है, it is also known as physical flow, already पता है हमें। There is only exchange of goods and services between the two sectors without involvement of any money. Real flow के अंदर कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, किसका? मनी का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, गुड्स एंड सर्विसेज का ही एक्सचेंज होता है दो सेक्टर्स के बीच में। I hope I am clear. Done. चलिए जी, ये हमारा रियल फ्लो कंप्लीट हो गया। Let's move on to the money flow. इन्होंने डायग्राम दे रखा है, वो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया, इसलिए मैं पढ़ नहीं रहा हूं। क्लियर? आगे चलते हैं, मनी फ्लो। अब मनी फ्लो ध्यान से सुनना, फिर से सुनो ध्यान से। Money flow refers to flow of factor payments from producer sector to household sector. Factor payments कहां से? प्रोड्यूसर सेक्टर से फैक्टर पेमेंट्स फ्लो करके आई कहां पर? हाउस होल्ड सेक्टर में। क्या आया? पैसा आया। प्रोड्यूसर सेक्टर से पैसा फ्लो करके कहां आया? हाउस होल्ड सेक्टर में आया। तो मनी फ्लो इनिशिएट हुआ है, अभी Circular फ्लो बना नहीं है। Circular फ्लो ये तब बनेगा जब वापस पैसा कहां पहुंच जाएगा? प्रोड्यूसर सेक्टर में, ठीक है ना। अभी मनी फ्लो हुआ है, मनी फ्लो इनिशिएट हो गया। Is that clear? आगे चलते हैं। <clears throat> फॉर देयर फैक्टर सर्विसेज। अच्छा, हाउस होल्ड को पैसे किस चीज के मिले हैं? उनकी फैक्टर सर्विसेज के, क्योंकि उन्होंने एफओपीज फैक्टर सर्विसेज उनको दी, इसके बदले में उनको फैक्टर पेमेंट मिल गई। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। And corresponding flow of consumption expenditure from household to producer sector to purchase goods and services. Goods and services को खरीदने के लिए हाउस होल्ड ने वही पैसा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के थ्रू किसको, किसके पास पहुंचा दिया? वापस प्रोड्यूसर सेक्टर के पास पहुंचा दिया। समझ में आया? तो ये मनी फ्लो का सर्कल कंप्लीट हो गया, ये बन गया सर्कुलर मनी फ्लो, यानी कि circular flow of income. I hope I am clear. समझ में आया? जो बुक के अंदर डेफिनेशन लिखी हुई है, जो मैं पढ़ रहा हूं, वो पल्ले पड़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा? पढ़ रहा है, शाबाश। ये डन हो गया जी। इसके बाद real flow versus money flow छोड़ दो। हाँ जी, इसका दूसरा नाम है, it is also known as nominal flow. Clear?
और it involves exchange of money only, ठीक है ना, नथिंग एल्स। दो सेक्टर्स के बीच में जब सिर्फ मनी से रिलेटेड कोई एक्सचेंज हो रहा है वही मनी फ्लो है। अगर मनी के अलावा कुछ भी और एक्सचेंज हुआ, कुछ भी और फ्लो हुआ, तो we can not से इट मनी फ्लो, हम उसको मनी फ्लो नहीं बोल सकते, ठीक है ना, फिर वो रियल फ्लो में चला जाएगा। आई होप I am clear, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारी बुक में है नहीं बट मैं वैसे पूछ रहा हूँ, क्या ऐसा भी होता है क्या कभी-कभी कि उधर से रियल फ्लो हो रहा है इधर से मनी फ्लो हो रहा है? ऐसा होता है क्या? मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे ही होता है बेटा। ये जो अपन देख रहे हैं ना कि फैक्टर सर्विसेज गई, उनके एनर्जी ट्रांसमिट हुई गुड्स, ये तो बहुत ज्यादा बड़े पैमाने पे आप देखोगे तब होता है, लेकिन अगर आप रियल लाइफ में देखोगे तो ज्यादातर जगह पर क्या होता है, अगर वहाँ से रियल फ्लो हो रहा है तो यहाँ से मनी फ्लो होगा, यहाँ से मनी फ्लो हो रहा है तो वहाँ से रियल फ्लो होगा, ऐसा ही होता है, ठीक है ना। तो मोस्ट ऑफ द टाइम तो यही चलता है, फ्लोज चलते हैं, ठीक है। लेकिन ओवरऑल Economy को आप देखोगे, पूरे हाउस होल्ड सेक्टर को एक मान लोगे, पूरे प्रोड्यूसर सेक्टर को एक मान लोगे, तब आपको ये सर्कल बनता हुआ दिखेगा कि हाँ यार जो सारे लोग जाकर काम कर रहे हैं। एक बात सुनो, आप सबके मम्मा पापा जो भी वर्किंग है काम कर रहे हैं, मेरे मम्मा पापा जो भी वर्किंग है, मैं जो भी, हम सब सुबह सुबह घर से निकलते हैं, प्रोड्यूसर सेक्टर में जाके कुछ कुछ चीजें प्रोड्यूस करते हैं, क्लियर। और जो हम सबने ही मिलकर बनाई है वो कंज्यूम भी कौन करता है, हम सभी तो कंज्यूम करते हैं। तो जब आप इसको लार्जर पिक्चर के तौर पे देखोगे, बड़े तौर पे देखोगे, तो आपको समझ में आएगा कि यार ये सब जो हम बना रहे हैं जाके वो अल्टीमेटली कंज्यूम भी हम ही कर रहे हैं, क्लियर। तो वो सर्कल कंप्लीट होता हुआ दिखता है। रियल लाइफ में, नॉर्मल लाइफ में प्रैक्टिकली आप देखोगे तो आपको क्या दिखेगा कि भाई यहाँ से मनी फ्लो हो रहा है तो सामने से रियल फ्लो हो रहा है, यहाँ से रियल फ्लो हो रहा है तो सामने से मनी फ्लो हो रहा है। समझ में आया? हाँ, ये होता है ज्यादातर। इज दैट क्लियर? ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया। सिंपल Economy का मीनिंग मैंने आपको बता दिया। सिंपल Economy मतलब an economy in which only two sectors are there, clear? Household और प्रोड्यूसर। और अगर मैं बोलूं कि दो सेक्टर है तो पहला सेक्टर कौन सा होगा? हाउस होल्ड, और दूसरा होगा प्रोड्यूसर, उसी सीरीज में होगा। अगर मैं कभी बोलूं कि थ्री सेक्टर Economy है तो हाउस होल्ड, प्रोड्यूसर और गवर्नमेंट सेक्टर, ठीक है ना। अगर मैं कभी बोलूं कि फोर सेक्टर Economy है तो हाउस होल्ड, प्रोड्यूसर, गवर्नमेंट और फॉरेन सेक्टर, ठीक है ना। इसी सीरीज में ही होगा हमेशा, क्लियर। इसमें कोई है ही नहीं क्योंकि अपन को पता है कि बने ही ऐसे हैं ये लोग, ठीक है ना, ये सारे सेक्टर ऐसे ही बने। ठीक है जी, ये भी डन हो गया है, ये भी डन हो गया है। ओके, अब यहाँ पर चार कंक्लूजन्स है बेटा। ये सारा रियल फ्लो, मनी फ्लो, सब ये सब समझकर, सारा कुछ समझने के बाद कितने हैं? चार कंक्लूजन्स हैं, ठीक है। और चार कंक्लूजन्स क्या हैं देखिए। <clears throat> सबसे पहला conclusion, total production of services by the firms, जो फर्म ने टोटल गुड्स एंड सर्विसेज बनाई है वो बराबर होगा किसके? Total consumption of goods and services by the household. Firm जो बनाएगी टोटल, वो सारा का सारा कौन खा जाएगा? Household sector. तो फर्म के द्वारा या प्रोड्यूसर सेक्टर के द्वारा किया गया प्रोडक्शन बराबर होगा हाउस होल्ड द्वारा किए गए कंजम्पशन के। गलत बोल रहा हूँ कि सही बोल रहा हूँ? हाँ, तो पहला कंक्लूजन क्या है? ये सारी रामकथा का पहला कंक्लूजन क्या है? जितना भी प्रोडक्शन करेगा प्रोड्यूसर सेक्टर वो एग्जैक्टली बराबर होगा हाउस होल्ड जितना कंजम्पशन करेगा, क्योंकि इसके पास कंजम्पशन करने को आएगा कहाँ से? जो ये प्रोड्यूस करेगा वही तो कंज्यूम करेगा। तो मान लीजिए इसने 100 ब्रेड बनाई तो हाउस होल्ड मैक्सिमम कितनी ब्रेड खा सकता है?
एक सौ एकवीं ब्रेड लाओगे कहां से, है ही नहीं। हाँ समझ में आ रहा है? तो अगर ये सौ ब्रेड बनाएगा तो सौ, तो इसके द्वारा किया गया total production is exactly equals to इसके द्वारा किया गया टोटल कंजम्पशन। हाउस होल्ड कंजम्पशन करता है, प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करता है। समझ में आ गया? नहीं, क्यों नहीं देगा, उसके पीछे रीजन भी तो होना चाहिए। नहीं नहीं, बाय चांस है। फिर ये अजम्पशन तो अपन लेकर चलते हैं ना, ये भी अजम्पशन है कि जो आप बोल रहे हो ना ये सारा सर्कल ऐसा काम करेगा, इसकी अजम्पशंस हैं कुछ। कितनी अजम्पशंस हैं? तीन चार अजम्पशंस हैं। पहली अजम्पशन क्या है कि हाउस होल्ड सेक्टर अपने सारे एफओपी हायर करेगा सिर्फ किसको, प्रोडक्शन फंक्शन को, इसको प्रोड्यूसर सेक्टर को। प्रोड्यूसर सेक्टर सारे एफओपीज सिर्फ किससे किससे लेगा, हाउस होल्ड से, ठीक है ना। प्रोड्यूसर सेक्टर अपने गुड्स एंड सर्विसेज सिर्फ किसको बेचेगा, हाउस होल्ड को। House hold goods and services सिर्फ किससे खरीदेगा, प्रोड्यूसर। ये सब अजम्पशंस हैं, जब तक ये फॉलो नहीं करोगे सिस्टम काम ही नहीं करेगा। डन। सेकंड कंक्लूजन देखिए, factor payments made by producer. Factor payment कौन करता है भाई? Producer sector. Factor payments made by producer sector is exactly equals to household की income, income of the households, क्योंकि जो ये फैक्टर पेमेंट करेंगे वही तो इनकी इनकम बनेगी। समझ में आया? तो दूसरा कंक्लूजन क्या, देखो मैं फिर से पढ़ रहा हूं, factor payments by firm is exactly equals to factor incomes of household. In household की इनकम और इनकी फैक्टर पेमेंट दोनों क्या होती हैं, बराबर होती हैं। दो हो गए। तीसरा, <clears throat> कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जो हाउस होल्ड का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है वो एग्जैक्टली इक्वल होता है अपनी इनकम के, मतलब वो सारा पैसा खर्च कर देते हैं, ठीक है ना, कोई सेविंग नहीं करते। ये अजम्पशन है, ध्यान रखना कि हाउस होल्ड सेक्टर क्या नहीं करेगा, जीरो सेविंग्स, कोई सेविंग्स नहीं करेगा। जितना भी पैसा इसके पास आएगा, फैक्टर पेमेंट आएगी, ये सारा का सारा खर्च कर देगा। जो इनकी फैक्टर इनकम होती है हाउस होल्ड की, वो एग्जैक्टली इक्वल होती है किसके, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के। ये एक भी रुपए अपने पास रखेंगे नहीं, जो सारा कमाई हुई वो सारा का सारा खर्च कर दिया कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में। ये अजम्पशन है बेटा, क्योंकि देखो मैं आपको बताता हूं ये अजम्पशन को, अगर ये अजम्पशन हमने नहीं ली तो Circular फ्लो नहीं बनेगा। बताता हूं क्यों। यहां से मान लीजिए सौ रुपए यहां आया, इसने दस रख लिया, गुल्लक में डाल लिया, नब्बे खर्च किया, तो सर्कल तो नब्बे का ही कंप्लीट हुआ। यहां से ऐसा कर लो कि नब्बे और दस अलग अलग आए, नब्बे तो वापस आ, लेकिन तो वहीं रुक गया ना, तो दस का सर्कल कंप्लीट ही नहीं हुआ। समझ में आया? अगर आप सेविंग करोगे तो जो पैसा आप रोक लोगे और जो वापस जाएगा ही नहीं प्रोड्यूसर के पास, फिर उसका Circular फ्लो कैसे कंप्लीट होगा? तो अगर आपको Circular फ्लो बनाना है तो आपको ये अजम्पशन लेनी पड़ेगी। क्या अजम्पशन लेनी पड़ेगी बेटा? जीरो सेविंग्स, कि ये लोग कुछ भी रख नहीं सकते, ना ये सेविंग कर सकते हैं ना ये सेविंग कर सकते हैं। अब जब इनके पास पैसा आ जाता है ना, ये वापस उस सारे के सारे पैसे से क्या करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे। ये भी कुछ नहीं रखेंगे, ये भी सारे के सारे पैसे से वापस प्रोडक्शन करेंगे, फिर फैक्टर पेमेंट यहां चली जाएगी। अभी ये Circular फ्लो कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। I hope I am clear, समझ में आया? तो अगर इन्होंने सेविंग्स की, Circular फ्लो कंप्लीट नहीं होने देगा। इसलिए अगर आप Circular फ्लो पढ़ रहे हैं तो पहले से ये चीज अज्यूम कर ली जाती है कि कोई सेविंग्स नहीं होंगी, जीरो सेविंग्स होंगी।
मेकिंग सेंस? समझ में आ रहा है ना? रटना नहीं है, जो चीज समझनी है पूछो, मैं बता दूंगा उसका रीजन क्या है। डन है जी। और last but not the least, real flow is equals to money flow. जो रियल फ्लो होता है वो किसके बराबर होता है बेटा? मनी फ्लो के बराबर होता है। समझ में आ गया? क्योंकि यहां से जितने रुपए का सामान आएगा उतना ही तो रुपया जाएगा प्रोड्यूसर सेक्टर में, तो जो रियल फ्लो होगा अल्टीमेटली वो किसके बराबर होगा? मनी फ्लो के। ये चार कंक्लूजन्स थे इस टॉपिक के। डन, पक्का क्लियर है? हाँ, तो इसी के साथ चैप्टर नंबर वन हो गया हमारा कंप्लीट। एंड ट्रस्ट मी, जितना बुक में है, जितना बुक में आपके दे रखा है, उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही मिलेगा आपको मेरे नोट्स में। अब मैं आपको दो चीजें बता देता हूं। अगर आपको मेरे नोट्स पढ़ने हैं, मतलब आपको आज मिल जाएंगे, ऐप पे आ जाएंगे, आप डाउनलोड कर लेना, देख लेना। अगर आपको नोट्स पढ़ने हैं तो वो नोट्स पढ़ने के लिए हैं। आप ये सोचो कि वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से नोट्स हैं तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से नोट्स कौन बनाएगा? आप खुद बनाओगे, वो मैं आपको बनाकर नहीं दूंगा। समझ में? मेरा काम है सब्जेक्ट डिलीवर करना कि जो कॉन्सेप्चुअल पार्ट है वो आपको अच्छे से क्लियर हो। इसीलिए बुक के अंदर कहीं पे भी Circular Flow नहीं बता रखा, लेकिन मेरे नोट्स में आपको Circular Flow भी मेंशन मिलेगा कि Circular Flow क्या होता है वो भी। और कोई भी इंपॉर्टेंट चीज इस बुक की मिस नहीं है। मतलब अगर आपने नोट्स पढ़ लिए तो आपको।